में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको IBPS clerk mains exam के लिए और Indian post payment bank exam के लिए आ, जो लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित fillers हैं वो मैं आपको पूरा समझाऊँगा, एक्सप्लेन करूँगा और इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस आएँगे आपके एग्जाम में, किस तरीके के fillers आएँगे। ये लेटेस्ट पैटर्न है और इस तरह के क्वेश्चंस डेफिनेटली आ सकते हैं आपके IBPS clerk mains exam में और इंडिया पोस्ट पेमेंट का जो एग्जाम है उसमें। तो आ, ये वीडियो हिंदी में रहेगा, इसका इंग्लिश वर्जन भी मैं अपलोड करूंगा इसी चैनल पर और उसको आप देख पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आ, लेकिन शुरुआत करने से पहले एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहूँगा। ये मॉक टेस्ट सीरीज हमने लॉन्च की है और इनके थ्रू आप बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस कर सकते हैं, अपनी सक्सेस ओरिएंटेड और एग्जाम ओरिएंटेड प्रैक्टिस कर सकते हैं और डेफिनेटली किसी भी एग्जाम में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। और मेरे काफ़ी सारे जो सब्सक्राइबर्स हैं, करीब 80% सब्सक्राइबर ने इसको ऑलरेडी ले लिया है इस मॉक टेस्ट सीरीज़ को और इससे प्रैक्टिस कर रहे हैं और डेफिनेटली उनको सफलता मिल रही है अलग अलग एग्जाम्स में। जैसे SBI clerk में करीब 160 स्टूडेंट का मेरे पास फ़ोन आया है, 160 स्टूडेंट जिनका सिलेक्शन हो चुका है SBI clerk में, प्री और मेंस दोनों में, मतलब फाइनल सिलेक्शन उनका हो चुका है। और IBPS PO में भी करीब 23 या 24 स्टूडेंट का मेरे पास कॉल आया है जिनका फाइनल सिलेक्शन हो गया है IBPS PO mains में। तो डेफिनेटली स्टूडेंट्स को सफलता मिल रही है इस चैनल के थ्रू और इस मॉक टेस्ट सीरीज के थ्रू। तो ये एक अच्छी बात है, एक पॉजिटिव साइन है। तो आप भी इसको लें। इसका प्राइस हमने नाके बराबर रखा है, 399 इसका प्राइस रखा है। और एक कॉम्बो पैक है जिसमें IBPS clerk, IBPS PO और ssc के एग्जाम के मॉक टेस्ट सीरीज है जो 699 का है। तो कोई सा भी आप इसमें ले सकते हैं और इसको लेने के लिए आपको इस साइट पर जाना होगा, test dot English advantage dot in, इस साइट पर आपको जाना पड़ेगा। वहाँ से साइन अप करके और कोई भी प्रोडक्ट आप अपना चूज़ कर सकते हैं इंग्लिश या हिंदी मीडियम में और उसको आप ले सकते हैं किसी भी एग्ज़ाम के लिए। अब देखिए इसमें स्पेशलिटी क्या है, इसकी विशेषता क्या है, मैं आपको बता देता हूँ। इसके सेलिएंट फीचर्स क्या हैं। इसमें आपके सारे सब सारे सेक्शंस कवर होंगे, जैसे quant, reasoning, general awareness, English और कंप्यूटर, ये सारे इसमें कवर होंगे और सारे क्वेश्चन इसमें लेटेस्ट पैटर्न पे हैं, सबके एक्सप्लेनेटरी आंसर दिए हुए हैं उसमें, ठीक है। टॉपिक वाइज टेस्ट भी हैं इसमें, जैसे इंग्लिश के और रीजनिंग के सारे सब्जेक्ट्स के इसमें टॉपिक वाइज टेस्ट भी आपके कवर हो जाएंगे और एग्जाम लाइक कंडीशन में आप इसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ये ज़रूरी चीज़ है कि आप एग्जाम लाइक कंडीशन में टाइम मैनेजमेंट को मेंटेन करते हुए उसकी करें, तो ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है और ये इसमें आपका हो जाएगा। सारे क्वेश्चन लेटेस्ट पैटर्न पर है इसमें और 24/7 आपको हेल्पलाइन मिलेगा इसमें, इसमें पूरा सपोर्ट मिलेगा। ये नंबर है, इस पर आप कॉल कर सकते हैं, ये ईमेल आईडी है, इस पर आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा, तो इसको आप लें और इसका फ़ायदा उठाएं और अपनी सफलता आप सुनिश्चित करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है कुछ fillers के और इस तरह के क्वेश्चंस डेफिनेटली आपके IBPS clerk mains exam में आएंगे और पोस्ट पेमेंट का जो एग्जाम है उसमें भी आएंगे। तो इसमें देखिए क्या है, आ, ये मैं थोड़ा सा पढ़ के आपको बताता हूँ। The following questions consist of a single sentence with one blank only. मतलब एक सेंटेंस दिया है उसमें एक, एक ब्लैंक दिया हुआ है, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एक ब्लैंक दिया हुआ है। You are giving six words denoted by A B C D E और एफ, और इसमें सिक्स वर्ड दिए हैं फिलअप करने के लिए। ये देख सकते हैं आप, ask, believe, notify, denounce, denigrate, says, ये छह वर्ड यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक है। ये आपकी आंसर चॉइसेस है। And from the six choices you have to pick two correct answers, either of which will make the sentence meaningfully correct. मतलब इन छह चॉइसेस में से आपको ऐसे दो वर्ड पिक करने हैं जो दोनों के दोनों ही इस ऑप्शन में फिट हो जाएंगे, जो दोनों के दोनों ही सही हो जाएंगे। मतलब उन दोनों में से कोई सा भी आप यहां पर फिल करेंगे तो आपका आंसर सही हो जाएगा और ये सेंटेंस मीनिंगफुली करेक्ट माना जाएगा। तो इसीलिए ये जो आंसर दिए हैं यहां पर, इसमें दो चॉइसेस दिए हैं, A and B, B and F, C and D, D and E, ये दिए है ना इसने इस तरीके से। तो यहां पर आपको दो वर्ड इसमें से आपको पिक करने हैं और वो दो वर्ड में से कोई सा भी वर्ड यहां पर एक्सेप्टेबल होना चाहिए और सेंटेंस उससे मीनिंगफुली करेक्ट होना चाहिए। ये इसका अर्थ है। अब मैं आपको बताता हूं कि क्या इसमें किस तरीके से इसको अप्रोच करना है और किस तरीके से इसको डील करना है। देखिए, Chhattisgarh chief minister Raman Singh that nice girlfriends and their biker boyfriends are responsible for road accident. मतलब छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर ने ऐसा कहा है कि नाइस गर्लफ्रेंड, ये कोई बैंड हो सकता है, <coughs> सॉरी, कोई एक ग्रुप हो सकता है, ठीक है, उसके बारे में वो बात कर रहे हैं। तो नाइस गर्लफ्रेंड का ये ग्रुप है और उनके जो बाइकर बॉयफ्रेंड है वो रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं रोड एक्सीडेंट्स के लिए। ऐसा किसने कहा है? छत्तीसगढ़ के जो चीफ मिनिस्टर हैं रमन सिंह, उन्होंने कहा है। तो यहां पर क्या वर्ड आ सकता है? देखिए आस्क इसमें एक ऑप्शन दिया है, लेकिन आस्क वर्ड नहीं आएगा क्योंकि आस्क के बाद जैसे he asked me a question, he asked a question, तो आस्क के बाद ये दैट नहीं आएगा। आस्क के बाद सीधा या तो सब्जेक्ट आएगा या फिर उसके पहले प्रोनाउन आएगा। He asked me a question, मतलब मी आ गया और क्वेश्चन आ गया, ठीक है, तो मतलब प्रोनाउन आएगा और सब्जेक्ट आएगा, दैट नहीं आएगा। दैट जुड़ता है नॉर्मली बिलीव के साथ जुड़ जाएगा। जैसे Chhattisgarh chief minister Raman Singh believes, believes what, ठीक है, छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर रमन सिंह ऐसा बिलीव करते हैं, ऐसा मानते हैं, लेकिन वो क्या मानते हैं तो उसके बाद आपको बोलना पड़ेगा, और क्या मानते हैं उस चीज को आप दैट से लगा के आगे बोल सकते हैं। तो बिलीव इसमें एक चॉइस चला जाएगा और दूसरा चॉइस इसमें जाएगा आपका सेज, क्योंकि सेज के बाद भी ये दैट आप लगा सकते हैं और बिलीव के बाद भी आप दैट लगा सकते हैं। डिनाउंस का मतलब होता है आलोचना करना, ठीक है, तो डिनाउंस के बाद दैट नहीं जाएगा। डिनाउंस और डेनिग्रेट का मतलब भी है क्रिटिसाइज करना, अनफेयरली क्रिटिसाइज करना। नोटिफाई का मतलब है सूचित करना। तो यहां पर रमन सिंह सूचित नहीं कर रहे हैं, यहां पर अपनी ओपिनियन बता रहे हैं वो, ठीक है। तो उसके लिए आपका बिलीव और सेज, ये दो वर्ड यहां पर, इन दोनों में से कोई सा भी वर्ड आप यहां पर रखेंगे तो वो सेंटेंस आपका सही हो जाएगा।
और बिलीव और सेस के बाद नॉर्मली हम दैट लगाते हैं, ठीक है। तो बी और एफ इसमें आपका आंसर होगा। तो किस, जिस वाले भी चॉइस में बी और एफ दिया है वो आपका आंसर हो जाएगा। जैसे क्वेश्चन नंबर वन में ये सेकंड वाली जो चॉइस है बी एंड एफ, ये आपका आंसर इसमें होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन जो है इसका आंसर होगा आपका टू, ठीक है, बी एंड एफ मतलब बिलीव और सेस। तो इसको इस तरीके से आपको करना है, ये लेटेस्ट पैटर्न है, इस तरह के fillers आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछे जाएँगे। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। The F I R against the accused was lodged at the Punjabi Bagh police station Saturday night, ठीक है, मतलब जो एक्यूज है, जो आरोपी है, उसके खिलाफ एक एफ I R lodge की गई थी पंजाबी बाग पुलिस स्टेशन में, और सैटरडे नाइट अब इसमें दिया हुआ है। अब सैटरडे नाइट से पहले, ठीक है, अब देखिए यहां पर ये पास्ट टेंस है, वॉज से इंडिकेट हो रहा है कि ये पास्ट टेंस है, तो पास्ट टेंस के अकॉर्डिंग ही इसमें वर्ब आएंगी। अब देखिए अपकमिंग नहीं आएगा क्योंकि अपकमिंग तो फ्यूचर का होता है और फोर्थकमिंग भी फ्यूचर का होता है, तो अपकमिंग और फोर्थकमिंग इसमें नहीं आएंगे क्योंकि ये फ्यूचर को इंडिकेट करती है। अपकमिंग का मतलब है आने वाला, फोर्थकमिंग का मतलब है आने वाला, ठीक है। रीसेंट, रीसेंट जो वर्ड है वो पास्ट के साथ जुड़ता है, ठीक है। रीसेंट पास्ट, जैसे हम बोलते हैं कि this, this incident was, uh, was happened in the recent past, तो पास्ट के साथ ये नॉर्मली रीसेंट वर्ड जुड़ता है, तो रीसेंट भी इसमें अप्रोप्रिएट नहीं होगा, पास्ट भी इसमें अप्रोप्रिएट नहीं होगा, लेकिन हम लेट लगा सकते हैं, लेट सैटरडे नाइट मतलब देर रात में, सैटरडे नाइट को देर रात में ग्यारह बजे के बाद, बारह बजे के बाद, ठीक है। तो लेट वर्ड यहां पर डेफिनेटली आ सकता है और लास्ट वर्ड भी डेफिनेटली आ सकता है। लास्ट सैटरडे नाइट हम बोल सकते हैं और लेट सैटरडे नाइट भी हम बोल सकते हैं, तो ये दोनों ऑप्शन इसमें फिट हो सकते हैं, ठीक है। तो सी और ई इसमें आपका आंसर होगा, मतलब आपका आंसर होगा ये वाला, फोर्थ वाला, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर होगा आपका फोर्थ वाला। तो मुझे उम्मीद है ये समझ में आया होगा आपका। कुछ और क्वेश्चन देखते हैं इसमें। ये है question number three, the finance ministry has consistently maintained that such information was confidential and only be used to levy punitive taxes if the charges were proved. Punitive का मतलब है हाई टैक्सेस, बहुत ज्यादा हाई या स्ट्रिक्ट टैक्सेस, उसको हम बोलते हैं प्यूनिटिव, ठीक है। तो यहां पर देखिए the finance ministry has consistently maintained, देखिए ये है इसमें आपका प्रिंसिपल क्लॉज, ये है आपका प्रिंसिपल क्लॉज और ये है आपका सबऑर्डिनेट क्लॉज। तो जब प्रिंसिपल क्लॉज प्रेजेंट टेंस में होता है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज को आप किसी भी टेंस में लिख सकते हैं, प्रेजेंट, पास्ट या फ्यूचर में। लेकिन जब प्रिंसिपल क्लॉज पास्ट में होता है तब आप सबऑर्डिनेट क्लॉज को पास्ट में लिखते हैं। लेकिन चूंकि ये प्रेजेंट में है तो इसको हम सबऑर्डिनेट क्लॉज को किसी भी टेंस में लिख सकते हैं। तो चूंकि यहां पर ये देखिए पास्ट टेंस में है, ये फाइनेंस मिनिस्ट्री ने बोला है कि ये कॉन्फिडेंशियल, ये इंफॉर्मेशन जो थी वो कॉन्फिडेंशियल थी, तो यहाँ पर चूँकि ये पास्ट में है तो इसलिए यहाँ पर पास्ट की वर्ब ही इसमें अप्रोप्रिएट रहेंगी और सही रहेंगी। तो पास्ट की वर्ब इसमें, इसमें आप, आप कुड और वुड आप इसमें लगा सकते हैं। चूँकि ये पास्ट टेंस में बोल रहे हैं यहाँ पर, तो इसलिए कुड और वुड इसमें मीनिंगफुली करेक्ट इसमें रहेंगी, मतलब सी और ई इसमें आपका आंसर होगा। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा इसमें थर्ड, क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर होगा थर्ड। ठीक है, तो इसको आप जब पढ़ेंगे तो ये हो जाएगा the finance ministry has consistently maintained that such information was confidential and could only be used या would only be used to levy punitive taxes if the charges were proved. तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को आप सही कर सकते हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है समझ में आया होगा आपको। कोई भी चीज़ यदि, कोई भी वर्ड, कोई भी चीज़ यदि समझ में नहीं आ रही है तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, मैं उसका जवाब दूँगा डेफिनेटली आपको। और इसको अच्छे तरीके से समझें, ये लेटेस्ट पैटर्न है, इसी तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछे जाएँगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। The government sources said that a few couriers arrested recently had information about the transfer of money through illegal means from Gulf country. मतलब कुछ जो कुरियर कंपनीज को अभी अरेस्ट किया गया है, उन पर आरोप यह था कि उन्होंने जो, जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन थी उसको, उसको रिवील कर दिया था। तो यहाँ पर इंफॉर्मेशन के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है? ठीक है, तो एक तो हम बोल सकते हैं प्रोवाइडेड इंफॉर्मेशन, क्योंकि प्रोवाइडेड वर्ड जो है वो डेफिनेटली इंफॉर्मेशन के साथ जा सकता है। ठीक है, सैड नहीं जाएगा, सैड इंफॉर्मेशन हम नहीं बोल सकते, टोल्ड इंफॉर्मेशन नहीं बोल सकते, कंफर्म्ड इंफॉर्मेशन नहीं बोल सकते। आपको ऐसा वर्ड चाहिए, दो वर्ड जो इंफॉर्मेशन के साथ जाएँ, तो प्रोवाइडेड वर्ड डेफिनेटली जाएगा, प्रोवाइडेड इंफॉर्मेशन। ठीक है, और रिवील्ड और डाइवल्ज, इन दोनों का ही मतलब होता है कि किसी भेद को खोल देना, किसी सीक्रेट को प्रकट कर देना। तो दोनों का ही ऑलमोस्ट सेम मतलब है, लेकिन एक बारीक सा डिफरेंस है। रिवील का मतलब होता है अनकवर कर देना, ठीक है, जबकि डाइवल्ज का मतलब होता है किसी चीज को पब्लिक कर देना। तो यहाँ पर हम पब्लिक करने की बात नहीं कर रहे हैं, केवल अनकवर करने की बात कर रहे हैं कि उन्होंने उस सीक्रेट को अनकवर कर दिया। तो यहाँ पर रिवील वर्ड सही रहेगा, रिवील डाइवल्ज की अपेक्षा रिवील वर्ड यहाँ पर मोर अप्रोप्रिएट रहेगा। तो इसमें ए और सी आपका आंसर होगा, इसमें ए और सी यानी आ, आपका आंसर होगा फाइव, मतलब क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा आपका फाइव। ठीक है, डाइवल्ज का मतलब है आपका आ, किसी चीज को पब्लिक बना देना, किसी चीज मेक समथिंग नोन और मेक समथिंग पब्लिक। लेकिन रिवील का मतलब होता है अनकवर करना और प्रोवाइड इंफॉर्मेशन के साथ जाएगा। तो यहाँ पर आपका ए और सी आपका आंसर होगा और क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा फाइव। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। ये है question number five. While the aural quality has been enhanced with electronic backup, the emphasis is on acoustic instruments played by classical musician.
ठीक है, ऑरल का मतलब होता है हियरिंग से संबंधित, मतलब आपको सुनने में उस गाने को, किसी चीज़ को मजा आए, उसको हम बोलते हैं ऑरल क्वालिटी। एकॉस्टिक का मतलब होता है साउंड इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं, जिससे साउंड क्रिएट होती है। ठीक है, while the aural quality has been enhanced with electronic backup, electronic backup देके उस साउंड में, उस, उस, उस गाने के साथ इलेक्ट्रॉनिक बैकअप देके उसकी ऑरल क्वालिटी को बढ़ाया गया है, लेकिन एम्फेसिस है कि उसमें साउंड इंस्ट्रूमेंट, उसमें इंस्ट्रूमेंट इंक्लूड किए जाएं। ठीक है, ये इसका मतलब है। तो यहाँ पर क्लासिकल म्यूजिशियन दिया है, तो क्लासिकल म्यूजिशियन से पहले एक तो इसमें आप लगा सकते हैं प्रोमिनेंट। ठीक है, प्रोमिनेंट जो क्लासिकल म्यूजिशियंस हैं उनके द्वारा ये इंस्ट्रूमेंट यूज किए जाते हैं, उन, उसके बारे में यहाँ पर बात हो रही है। और प्रोमिनेंट से मिलता जुलता वर्ड है आपका फेमस। तो ये दो वर्ड में से कोई सा भी वर्ड यहाँ पर आप लगाएंगे तो वो आपका आंसर सही हो जाएगा, मतलब बी और डी। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर होगा क्वेश्चन थ्री। ठीक है, यंगेस्ट इसमें इसलिए नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे दा नहीं लगा हुआ है, यदि दा लगा होता तो यंगेस्ट भी आ सकता था, लेकिन यंगेस्ट का उतना सेंस नहीं बन रहा है इसमें। प्रोमिनेंट और फेमस जो म्यूजिशियंस हैं वो इस तरह की चीज़ों का यूज़ करते हैं। तो इस वीडियो tutorial में मैंने पांच क्वेश्चन लिए हैं केवल, आगे भी मैं इस तरह के वीडियो बनाऊंगा जो लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित होंगे, तो इससे आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि इस तरह के fillers आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछे जाएंगे। तो इस तरह के क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करिए ज़्यादा से ज़्यादा, और वोकेबलरी अपनी साउंड करें, वोकेबलरी की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, और न्यूज़पेपर आप पढ़ें, द हिंदू और द इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर जितना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ेंगे, कॉम्प्रीहेंशन के साथ उनको आपको पढ़ना है, तो डेफिनेटली आपको इस तरह की चीज़ें पर अच्छा कमांड हो जाएगा और डेफिनेटली आपको सफलता मिले, मिलेगी। ये एक लास्ट रिमाइंडर मैं यहाँ पर देना चाहूँगा मॉक टेस्ट सीरीज़ के बारे में, इसको आप ले सकते हैं यदि आपने अभी तक नहीं लिया है। Test dot English advantage dot in से थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप ले सकते हैं, जैसे I B P S P O का, IBPS clerk का, और यदि आप एस ओ का लेना चाहते हैं स्पेशलिस्ट ऑफिसर का, तो आप IBPS PO का ले लें, या इसमें एक मैट का भी टेस्ट है तो मैट वाला भी आप ले सकते हैं क्योंकि उसका मिलता जुलता कंटेंट है। ठीक है, तो इसको लें आप, इसकी प्रैक्टिस करें, इसमें बहुत कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज़ है ये, काफ़ी सारे टेस्ट हैं इसमें, और डेफिनेटली आपका अच्छी प्रैक्टिस होगी और आपको सफलता मिलेगी। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? यदि अच्छा लगा तो ज़रूर इसको लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, कमेंट करके मुझे बताएं, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर हमारे साथ जुड़ें, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और इस पर जितना भी हम कंटेंट डालते हैं पूरा एग्जाम ओरिएंटेड होता है, लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित होता है, तो इसलिए हमारे सारे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स को, स्टूडेंट्स को आ, सफलता मिल रही है और आपको भी सफलता मिलेगी डेफिनेटली। और एक रिक्वेस्ट मैं और करूंगा, आप सारे वीडियो देखिए इस चैनल के, जितने भी वीडियो हैं अलग-अलग प्लेलिस्ट में हैं, वो हिंदी और इंग्लिश में अलग-अलग लैंग्वेजेस में हैं, सारे आप वीडियो देखें, डेफिनेटली आपको काफ़ी कॉन्फिडेंस आएगा और आपको सफलता मिलेगी। So thank you very much for watching this video and I wish you all the best for your bright future. Thank you.